हमने पंद्रह साल पुराना कमरे को पेंटिंग करके झकास बना दिया है, पर दोस्तों देख सकते कितना गंदा कमरे था, ऊपर में काई भी बैठ गया था। हमने रगड़ सगड़ के रिपेयर सिपेयर करके पेंट फूंट करके एकदम कमरे को झकास बना दिया है। तो चलिए दोस्तों आप लोग को भी दिखाते हैं जो कैसे हम इसमें रिपेयर सिपेयर किए और पुराना कमरे किस तरह से पेंट किया जाता है। तो दोस्तों यह वीडियो अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। <laughs>
दोस्तों सबसे पहले तो ये पेंट करने से पहले एक कमरा देख लीजिए। मालिक का कहना है जो पंद्रह साल से इसमें हम पेंट नहीं किया, पर इसमें हाथ होथ का दाग बहुत लगा हुआ था, पर कहीं कहीं टूट फूट भी गया था। ऊपर देख सकते हैं पूरा छत काला काला सा हो गया, पर इसमें आज अच्छी तरह से पेंट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो इसको रिपेयर सिपेयर भरेंगे। तो आप देख लीजिए सबसे पहले तो इस तरह का कमरा है जो कितना गंदा हो चुका है। तो चलिए और भी आगे दिखाते हैं कितना कील का भी छेद है, कहीं टूट फूट भी गया, उसको भी रिपेयर करना है। तो इसको हम अच्छी तरह से दोस्तों सबसे पहले पीओपी पुट्टी दोनों मिक्स करके अच्छी तरह से इसको दो बार हम रिपेयर भरे। जहाँ गड्ढा था, जहाँ पेपड़ी बना था, उस जगह पेपड़ी भी निकाल के अच्छी तरह से रिपेयर भरे। रिपेयर करने के बाद दो तीन घंटा लग गया सूखने में, क्योंकि ठंड मौसम था। तो अच्छी तरह से सूखने के बाद 220 नंबर सैंडिंग पेपर से अच्छी तरह से इसको रगड़ाई करवाए, सफाई करा के उसके बाद दोस्तों कितना का दोस्तों का कहना है जो प्राइमर दोबारा भी लगता है या सिंगल लगता है। दोस्तों अगर पहले से पेंट किया हुआ है, अगर कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो प्राइमर एक कोट ज़रूरी है। अगर हर जगह रिपेयर सिपेयर भरना पड़ता है तो उस पर भी आपको प्राइमर लगाना बेहद ज़रूरी है, और तब ही ये सब दाग धब्बा ज़्यादातर मिटता है। वैसे अगर इस पे डायरेक्ट पेंट करते तो ये दाग धब्बा वैसे नज़र आता, तीन चार कोट ज़्यादा लगता। तो हमने सबसे पहले तो दीवार छत इस जगह जो है, छत तो वैसे उबड़ खाबड़ ज़्यादा था, पर प्लास्टर अच्छा से नहीं हो पाया था, पुराना ये छत है। तो हमने ब्रश से ही अच्छी तरह से छत में इसमें प्राइमर सिंगल कोट पहले किए, अच्छी तरह से सिंगल कोट प्राइमर छत में कर लिए। उसके बाद रोलर से जो है दीवार पे भी एक कोट प्राइमर सारी जगह चारों साइड दीवार पे अच्छी तरह से एक कोट लगा लिए। एक कोट लगाने के बाद आप देख सकते हैं जो सिंगल कोट हमने प्राइमर अच्छी तरह से इस पे लगा लिए।
तो प्राइमर लगाने के बाद देख सकते हैं काला काला जितना था वो दब गया, जो भी बचा है वो पेंट पर अब दब जाएगा। देख सकते हैं छत और यहाँ सब भी सारे जगह हम लगा लिए। तो इसके बाद चलिए और भी दिखाते हैं। तो इसके बाद हमने bright ceiling coat gold series का जो है छत में ये वाइट पेंट किए हैं। तो इसका वीडियो हम नहीं बनाए, पर आप देख सकते हैं छत में और छज्जी के नीचे इस जगह पे हमने वाइट पेंट ये दो कोड फाइनल कर चुके हैं। तो अब हमको दीवार में करना है। तो ये सब जो है आप देख सकते हैं ऊपर ऊपर ये सब जो है हमने वाइट पेंट कर लिए हैं। तो चलिए अब कलर के बारे में आप लोग को जानकारी देते हैं। तो ये रहा दोस्तों इंडोको का premium XT exterior emulsion silver series. तो ये रहा दोस्तों एक तरह के बाहरी दीवारों पे प्लास्टिक पेंट जिसको हम बोलते हैं वो वाला पेंट है, जिसका कलर कोड एक अड़तालीस चार है। देख सकते हैं आप दोस्तों ये बाहरी दीवारों के लिए है, पर अंदर में भी हम यूज करते हैं क्योंकि दीवार ज़्यादा गंदा होता है और ये पेंट वाटरप्रूफ पेंट होता है, इस कारण ज़्यादातर यूज करते हैं। गांव के एरिया में ज़्यादातर बच्चे सब क्या करते हैं, हाथ होथ लगा देते हैं, गंदा लगा देते हैं, इस कारण हमने ये पेंट अंदर यूज करते हैं, पर ये पेंट बाहर दीवारों के लिए काफ़ी बेहतरीन है। तो ये दोस्तों हम डब्बा खोल के आप लोग को दिखाते हैं कौन सा कलर है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये रहा पिंक में लाइट कलर, ज़्यादा डार्क नहीं है। अगर आप कमरे कराते हैं कलर तो सबसे ज़्यादा लाइट जो कलर आता है वही कराइए, नहीं तो अंधेरा अंधेरा सा लगता है। तो इसमें पहले हम आधी निकाल लेते हैं, पर सिंगल कोड के लिए कुछ हमको पतला करना होगा। तो हमने इसमें लगभग में से दो तीन लीटर इसमें हम निकाल लिए हैं। इसको दो तीन लीटर निकाल के अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से हाथ से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम पानी मिक्स करेंगे। तो पानी हमने तीन लीटर में डेढ़ लीटर तक हम यूज करेंगे इसमें सिंगल के लिए, सिंगल कोट के लिए अभी बस डेढ़ लीटर पानी इसमें यूज करेंगे, ज़्यादा नहीं यूज करेंगे, नहीं तो पतला हो जाएगा। वैसे तो कंपनी का कहना है जो आप चार लीटर में जो है डेढ़ लीटर तक पानी यूज कर सकते हैं। तो चलिए हम अच्छी तरह से मिक्स कर लिए। देख सकते हैं ज़्यादा मोटा नहीं है पर ज़्यादा पतला भी नहीं, सिंगल कोट के लिए चल सकता है। इस पर हम डबल भी करेंगे। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के बाद भी आप देख सकते हैं जी बस ठीक है। तो चलिए छत तो ऐसे कंप्लीट हो ही गया है, पर अब दीवार करना है।
तो दीवार करने में सबसे पहले तो हमको ये बीट वाला लाइट में जो है पाइप सेट है, तो इसमें हमको कटिंग करना है। तो ऊपर ऊपर छत के साइड में और ये बीट सब के नीचे ऊपर हमको ब्रश से ही कटिंग करना पड़ता है। और ब्रश से कटिंग करके उसके बाद जो है नीचे जो कुछ बच जाता है जहाँ रोलर चल सके उस जगह हम रोलर भी यूज कर रहे हैं। तो ऊपर ऊपर देख सकते हैं जो हमने कटिंग कर लिए हैं, ऊपर ऊपर चारों साइड हम दीवार में कटिंग कर लिए हैं। चलिए अब रोलर से करते हैं। तो हमने एक बड़े डंडा लिए, तो डंडा तो बड़े वाला ये बांस का है, हमने बांस कटिंग करके सूखा डंडा लिए हैं और उसमें रोलर फंसा दिए हैं। तो चलिए अब फटाफट शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो थोड़ा स्पीड कर देते हैं, आप लोग को भी ज़्यादा टाइम पास नहीं करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं, तो सिंगल जो है हमने लगा रहे हैं तो सिर्फ ऊपर से नीचे एक ही बार में कर रहे हैं। इस तरह से क्या होता है, जोड़ का निशान नहीं आता है और अच्छी तरह से कवरिंग भी आ जाता है। देख सकते हैं दोस्तों, नहीं मोटा नहीं पतला बना है। और जहाँ नीचे सब बच गया है ये स्कार्टिंग के ऊपर सब, तो उस जगह हम ब्रश से बस लगा लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसी तरह सिंगल डबल भी किया जाता है। तो चलिए दोस्तों और भी अगला स्टेप हम आप लोग को दिखा रहे हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने इस पे सिंगल डबल करके उसके बाद ही इस वीडियो शूट किए। तो देख सकते हैं मेरा तो फाइनल हो गया, पर इसमें ये पट्टी सब बच गया है भरने के लिए। इस पे हम कुछ अलग कलर इस पे देंगे ताकि इसका लुक और भी अच्छा लगे। तो हमने डबल कर लिए, छत भी कंप्लीट कर लिए, पर इसका पट्टी जो है बच गया करने के लिए। तो पट्टी में भी हम एक अलग कलर करेंगे, ग्रीन में लाइट कलर। तो हमने एक सत्रह सात इंडोको कंपनी में ही बनाए हैं, जिसका इंटीरियल सी इमल्सन में हम एक लीटर बनाए हैं। तो ये ग्रीन कलर भी हमने यूज कर लिया है। तो इसमें भी डबल कोड कर लिए, देख सकते हैं। बस सेम उसी तरह ही इसको भी यूज करना है। तो हमने ग्रीन कलर डबल कर लिए हैं, इस पर भी पट्टी में जहाँ जहाँ वाइट था उस जगह पे हम लगा लिए हैं, देख सकते हैं। और उसके बाद नीचे स्कार्टिंग बच गया है, तो स्कार्टिंग नहीं करते हैं तो दीवार का लुक ही ख़राब लगता है। देख सकते हैं नीचे में लिबड़ा लुबड़ा स्कार्टिंग है, पर अच्छा नहीं लगता है। सबसे पहले तो ये हमने मंगाए थे रेड में, तो ज़्यादा रेड हो गया था, लाल ज़्यादा हो गया था, तो इसमें हम एक ब्लैक एस्टिनर इंडिको का ही मंगाए हैं। तो देख सकते हैं यूनिवर्सल एस्टिनर है। तो ये रेड तो ज़्यादा हो गया, इसमें हम थोड़ा निकाल लेते लगभग एक डेढ़ लीटर जितना हमको स्कार्टिंग में लगाना है। उसमें रेड कलर तो और भी जगह करना है, पर इसमें जो है कुछ इसमें मेहरून टाइप में लाना है। तो इसमें डेढ़ लीटर में हम कुछ ब्लैक स्टीनर मिक्स करके इसको थोड़ा सा और लालीपन को कम करते हैं। ये ज़्यादा आँख पे पड़ता है, आँख पे पड़ने के कारण जो है ये अच्छा नहीं लगता है देखने। तो इसमें हम थोड़ा सा ब्लैक मिक्स किए तो मेहरून कलर बन गया, देख सकते हैं ज़्यादा रेड नहीं है पर मेहरून कलर पे आ गया। तो चलिए इसको भी हम चेक करके दिखाते, देख सकते हैं दोनों में कितना फ़र्क है, उसमें मेहरून और इसमें प्योर रेड हो गया। तो चलिए इसको स्कार्टिंग को सबसे पहले अच्छी तरह से सफाई करके उसके बाद इसी तरह सिंगल करके एक घंटे के बाद इसी तरह डबल करते हैं। तो सेम उसी तरह सिंगल डबल इस पर भी करना है। उसके बाद चलिए और भी आगे हम दिखाते हैं। तो ये मेरा कमरा पूरा फाइनल हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जानकारी अच्छा लगा हो तो चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। दोस्तों एक एक वीडियो बनाने में कई दिन लग जाता है, पर आप लोग के लिए अच्छा से अच्छा जानकारी लेकर आते रहता हूँ। तो दोस्तों इसी तरह और भी वीडियो हम मिलते हैं, अच्छा जानकारी लेके आ रहे हैं नेक्स्ट बाय नेक्स्ट वीडियो। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे।